चंडीगड में बोले ग्रे मंतरी आमित शाह दोजार नटीस में भी NDA की ही सरकार बनेगी विपक्ष किसी गफलत में ना रहे एक दिन के दोरे पर चंडीगड पहुचे हुए हैं ग्रे मंतरी आमित शाह और मनी माजरा में उन्होंने एक सभा को संबोधित किया है और उसी तोरान ये बातें कहीं हैं कि विपक्ष किसी गफलत में ना रहे दोहजार उन्तीस में भी NDA की ही सरकार बनेगी के लिए आज जो योजना का उद्गातन हुआ है 24 घंटा पानी आप सभी को उपलब्ध होगा मोबाईल में आज से बेहनों को एलाम लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी जब भी आपको काम हो नल चालू कर दीजेगा पानी उपलब्ध होगा कोई टेंकर नहीं होगा पहला मदला हो या चोथा मदला जरूरी प्रेसर के साथ मनी माजरा के पूरे ख्षेत्र में एक लाख लोगों को पानी मिलने की आज से शुरूआत हो रही है लगबग 75 करोड इसके पिछे खर्च हुआ है एक लाग से ज़्यादा आबादी को इसका फायदा में बुलेगा और 855 एकड में फैली हुई ये वस्ती आबादी 22 किलो मिटर नई पाइपलाइन से अब 24 गंटा पानी की उपलब्दता होगी साथ साल के कम अंतर में 15 करोर घरों में पानी पहुचाने का काम पूरा हो गया है बेश के 74,74 परसंट घरों में पीने का पानी स्वच उपलब्द हो गया है और आखड़े देखिए ये नल से जल योधना जल जीवन मिशन योधना सुरू होने के बाद डाइरिया सबंदित मृत्यू में देश में 3 लाग की कमी आई है आप एक बाद समझे ये योजना के पहले डाइरिया समबंदित मृत्यू 4 लाग होते थे और अब उसमें 3 लाग की कमी आई है लगबग 15 करोड घरों में पानी पहुचा और 3 करोड कनेक्शन तो 2023 में दिये गए और मैं आपको विश्वास दिता हूँ मोदी तीन का कारेकाल समाप्त होने के पहले देश के हर घर में नल से स्वच्छ जल पहुचाने का प्रबंद प्रदान मंत्री पुरा कर चुके होंगे